नई रोशनी फ्री एजुकेशन में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं chemistry के कुछ बेहतरीन सवाल जो आपको विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का पहला सवाल। अम्ल और भस्म पदार्थ हैं। ए विपरीत गुण वाले, बी समान गुण वाले, सी ए बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इनका सही जवाब होगा ऑप्शन ए विपरीत गुण वाले। कोई विलयन अंडे के पिसे कवच से अभिक्रिया कर एक गैस उत्पन्न करता है तो चूने के पानी को दूधिया कर देता है। इस विलयन में क्या है? A N A C L, B H C I, C L I C L, D K C I. इनका सही जवाब होगा ऑप्शन बी एच सी आई। वे सभी पदार्थ भस्म कहे जाते हैं जो जल में घुलकर किस प्रकार की आयन देते हैं? A hydroxyl ion, B hydrogen ion, C hydronium ion, D इनमें से कोई नहीं। इनका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। जिस भस्म के अणु जल में पूर्णतः आयनित होकर हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं कहे जाते हैं। ए दुर्लभ भस्म, बी सामान्य भस्म, सी प्रबल भस्म, डी इनमें से कोई नहीं। इनका सही जवाब होगा ऑप्शन सी प्रबल भस्म। इनमें से कौन क्षारीय पदार्थ है? ए चीनी, बी दूध, सी चूना, डी दही। इनका सही जवाब है ऑप्शन सी चूना। क्या सभी क्षारक क्षार हो सकते हैं? तो बताइए इनमें से कौन सा क्षारक क्षारीय होगा? ए जल में अघुलनशील क्षारक, बी जल में घुलनशील क्षारक, सी अम्ल में घुलनशील क्षारक, डी कार्बन डाइसल्फाइड में घुलनशील। इनका सही जवाब है ऑप्शन बी जल में घुलनशील क्षारक। सांद्र अम्ल या क्षारक को जल के साथ मिश्रित कर किस प्रकार की अभिक्रिया है? ए ऊष्माशोषी, बी ऊष्माक्षेपी, सी अवक्षेपण, डी अपचयन। इनका सही जवाब है ऑप्शन बी ऊष्माक्षेपी। कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनकी गंध अम्लीय या क्षारकीय माध्यम में बदले जाते हैं। ऐसे पदार्थ को किस प्रकार का सूचक कहा जाता है? ए प्राकृतिक सूचक, बी गंधीय सूचक, सी सांश्लेषिक सूचक, डी सामान्य सूचक। इनका सही जवाब है ऑप्शन बी गंधीय सूचक।
धातुओं के कार्बोनेट और अकार्बोनेट पर अम्ल की अभिक्रिया से कौन सी गैस उत्सर्जित होता है? A hydrogen gas, B carbon dioxide gas, C oxygen gas, D जल गैस। इनका सही जवाब होगा option B carbon dioxide gas. गंधीय सूचक से गंध परिवर्तन द्वारा किन किन पदार्थ की उपस्थिति दर्शाई जा सकती है? ए अम्लीय, बी क्षारीय, सी उदासीन, डी इनमें से सभी। इनका सही जवाब होगा ऑप्शन डी इनमें से सभी। सोडियम कार्बोनेट एवं सोडियम बाइकार्बोनेट पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से कौन सी गैस उत्पन्न होती है या मुक्त होती है? A carbon dioxide, B oxygen gas, C hydrogen gas, D nitrogen gas. इनका सही जवाब है option A carbon dioxide gas. Sodium hydroxide के विलयन के साथ जिंक को मिलाकर गर्म करने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है? A hydrogen gas, B nitrogen gas, C oxygen gas, D bromine gas. इनका सही जवाब है ऑप्शन ए हाइड्रोजन गैस। हल्दी, लिटमस पत्र आदि किस प्रकार का सूचक है? ए प्राकृतिक सूचक, बी सांश्लेषिक सूचक, सी प्राकृतिक एवं सांश्लेषिक सूचक, डी इनमें से सभी। इनका सही जवाब है ऑप्शन ए प्राकृतिक सूचक। खाद्य पदार्थ के डिब्बे पे जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि ए टीन की अपेक्षा जिंक महंगा होता है, बी टीन की अपेक्षा जिंक का गलनांक अधिक होता है, सी टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है, डी टीन की अपेक्षा जिंक कम अभिक्रियाशील है। इनका सही जवाब है ऑप्शन सी टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील।
इसी तरह।